Hello guys, welcome to my YouTube channel M I A solution. मेरा नाम इरफान है। जैसा कि आप जानते हैं मैं एक टेक्नीशियन हूं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, मेरी वीडियोस को लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। गाइस, आज हम बात करेंगे all in one की। all in one में Ram upgrade की। Ram upgrade kaise karte हैं आज मैं आपको दिखाऊंगा। इससे पहले की वीडियो में मैंने आपको दिखाया था इसके फीचर्स के बारे में और इसमें क्या क्या कंपनी प्रोवाइड करती है। अभी मैं आज आपको दिखाऊंगा इसमें रैम कैसे अपग्रेड करते हैं। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, आपको Ram upgrade करके दिखाते हैं। गाइस मेरे पास बहुत कंप्लेन आती है कि जब भी all in one open करते हैं तो स्क्रीन टूट जाती है। तो आज मैं आपको दिखाऊंगा कैसे ओपन करते हैं, किस तरीके से ओपन करते हैं जो स्क्रीन नहीं टूटेगी। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते
करने के लिए सबसे पहले इस तरीके से बेंड कर लेंगे और ये पट्टी वाइट वाली है, इसको सबसे पहले निकालेंगे। देखिए इस तरीके से। तो इस तरीके से निकालने में क्या होगा, स्क्रीन नहीं टूटेगी आपकी। देखिए ये मैंने बहुत ही आराम से निकाल लिया इसे। अब स्क्रू खोलेंगे इसको, इसमें ग्यारह बारह स्क्रू लगे होते हैं, तो स्टार वाले स्क्रू ड्राइवर से खोल लेंगे। ठीक है, अभी क्या करेंगे, ये इस तरीके इस तरफ से हम उठाएंगे स्क्रीन को हल्का सा और एक क्लिप लगाएंगे प्लास्टिक की। ये देखिए ये क्लिप है मेरे पास, इससे खोलेंगे तो क्या होगा, प्लास्टिक से स्क्रीन नहीं टूटती है, लोहे से टूट जाती है। तो मैं उस तरफ से दिखाता हूँ आपको। देखिए इस तरफ से अभी ये मैंने हल्का सा उठाया है। अभी स्क्रीन को यहाँ से प्लास्टिक लगाएंगे और ये देखिए एकदम आराम से उठ जाएगी स्क्रीन। देखिए इस तरीके से ओपन करने में क्या होगा, आपकी स्क्रीन नहीं टूटेगी। देखिए अभी ये ओपन हो गई है, थोड़ा सा ये नीचे की ओर फंसता है। अभी इस तरीके से ढीला ढीला करके निकाल लेंगे, एकदम आराम से निकल जाएगा। देखिए निकल गया। इस तरीके से निकालेंगे तो कभी स्क्रीन आपकी नहीं टूटेगी। अब हम क्या करेंगे, रैम को अपग्रेड करेंगे। तो ये रैम दिख रही है सामने, इसमें दो स्लॉट हैं, इसको नीचे कर लेंगे। देखिए इसमें दो स्लॉट हैं, ये वाली को नीचे कर देंगे, दूसरी हमें लगाएंगे वो ऊपर कर दूंगा। आप जो है दूसरी वाली भी नीचे लगा सकते हैं, वो मैं आपको दिखाने के लिए उसको नीचे लगाया हूँ। अभी ये खोल लेता हूँ पहले।
अभी ये वाली को अब इसमें ऊपर लगा देंगे। ऊपर लगाने के बाद फर्स्ट ऑफ ऑल पहले अपन क्या करेंगे, इसको चेक करेंगे, उसके बाद पैक करेंगे। पैक करने के बाद क्या प्रॉब्लम होगी, मान लीजिए डिस्प्ले नहीं आया तो फिर अपने को ओपन करना पड़ेगा। तो अभी ये मैंने ऐसे ही रख के अब ओपन कर लेंगे। अब पहले ओपन करके देख लेंगे कि डिस्प्ले आ जाएगा तो एज इट इज़ पैक कर देंगे। थोड़ा टाइम लगाता है गाइज़, जब भी Ram upgrade करेंगे या सीपीयू अपग्रेड करते हैं तो थोड़ा टाइम लगाता है डिस्प्ले आने में। फिर उसके बाद देन ऑन करेंगे तुरंत ही आ जाएगा आपका डिस्प्ले। सो गाइज़ ये देखिए हमारा डिस्प्ले आ गया है। तो अब हम पावर निकाल देंगे। अभी हम क्या करेंगे, इसको बंद कर लेंगे। स्क्रीन को इस तरीके से प्रेस करेंगे तो वो अपने आप बैठ जाएगी। आप ये देखिए इसकी कोर देख लीजिए, आराम से लगा हुआ है। स्क्रू लगा लीजिए इसमें। स्क्रू लगाने के बाद, सारे स्क्रू लगाने के बाद आप पट्टी लगा लीजिए। पट्टी लगाने के बाद आप फिर से चेक कर लीजिएगा ताकि आपकी स्क्रीन टूटी ना हो, क्योंकि खोल ओपन करते टाइम नहीं होती है, टूटती नहीं है, लेकिन ब, ब, जब उसको बंद करते हैं तब टूट जाती है। तो आप आ, इसको पट्टी लगाने के बाद फिर से आप ओपन करके ज़रूर देख लीजिए। देखिए अभी मैं ओपन करूँगा, इसको ऑन करके चेक ज़रूर करूँगा और आपको भी दिखाता हूँ। देखिए गाइज़।